हेलो एवरीवन तो आज बनाते हैं हम baingan ka bharta, बहुत टेस्टी सा, जो आपने कभी नहीं बनाया होगा इस तरह से। मैं हमेशा यही इसी तरह से बनाती हूँ। ये बैंगन लिए हैं मैंने और बीच से चीर लिए हैं ताकि इसमें कोई कीड़ा ना हो, क्योंकि बैंगनों में कीड़ा निकलता है। गैस पर अगर भून कर बनाते हैं तो बैंगन जो कीड़े हैं उनका ही भरता बन जाता है। तो इसलिए मैंने सारे चीर लिए हैं, साफ़ कर लिए हैं, कोई कीड़ा तो नहीं है। अब लिया है मैंने कुकर। कुकर में मैंने बैंगन रख दिए हैं ये। इसमें एक मैंने आलू भी डाला है। आलू मैं इसलिए डालती हूँ ताकि जो इसमें भरता बन के जो प्लेट में सर्व करते हैं और पानी सा छूट जाता है वो तो ये आलू डालकर पानी नहीं छूटता है। मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसको उबलने के लिए रख दिया है। दो सीटी में बैंगन मेरे उबल जाएँगे। अब लिया है मैंने कढ़ाई। कढ़ाई में अच्छा सा तेल लिया है, आज थोड़ा सा ज़्यादा है तो मैंने जीरा डाला और एक मोटी सी प्याज काट कर डाली है और ये ब्राउन होने तक भुनी है। अब डाला है मैंने ये मिर्ची भी इससे चीर के हरी, क्योंकि हरी मिर्ची अगर चीर कर डालते तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है, अच्छी भी लगती है खाने में। और थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाली है क्योंकि ज़्यादा तीखी नहीं है मिर्ची। और धनिया पाउडर डाला है, ज़्यादा मिर्च मसाला नहीं पड़ता है इसमें। और मैंने चार टमाटरों की प्योरी बनाई थी। प्योरी मैं इसलिए डालती क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आप बना कर देखिए कभी। अब ये बैंगन मैंने मेरे उबल गए हैं और ठंडा होने के लिए रख दिए हैं। इतने हैं मेरी जो ग्रेवी है ये तैयार हो रही है। देखिए ग्रेवी मेरी भुन चुकी है क्योंकि इसने तेल छोड़ दिया है ग्रेवी ने। अब किचन किंग मसाला डाल रही हूँ इसमें। किचन किंग मसाले से अच्छा टेस्ट आता है। अब सारा मसाला मेरा भुन गए हैं, मैंने नमक भी डाल दिया है। अब जो मैश किए हुए ये आलू और बैंगन हैं, मैंने इनको डालकर चलाना है अच्छे से मिक्स करके, और इनमें धनिया डालना है ऊपर इधर जो कढ़ाई में, जिससे धनिया की खुशबू भी इसमें मिक्स हो जाए। और बस भरता मेरा बनकर रेडी हो गया। मैंने प्लेट में सर्व करने के लिए निकाल लिया है, गार्निश कर दिया धनिया, प्याज और टमाटर से। और फटाफट से मैंने रोटियां बनाई और प्याज का सलाद काटा और सजा कर रख दी थाली। अगर थाली सामने खाने वाले के सामने थाली सजा कर आती है ना, तो खाने का टेस्ट ही और बढ़ जाता है। आप ज़रूर बना कर देखिए इस तरह से भरता।